Assalam u Alaikum my YouTuber friends, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और मैं आज आपके लिए जो रेसिपी लेकर आई हूँ वो है ये chicken do pyaza की रेसिपी। ज़बरदस्त ये रेसिपी है, आपने पूरी एंड तक वीडियो देखनी है बिना स्किप किए। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करना है और जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो जो आने वाली हों उनका नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। और वीडियो आपने अपने Friends एंड फैमिलीज़ के साथ शेयर भी करनी है। तो ये मैंने chicken ले लिए है, ये आधा किलो मैंने chicken लिया है, इसे अच्छी तरीके से मैंने वॉश कर लिया है। ये प्याज लिए मैंने दो अदद, इसे चॉप किया है इस तरीके से। तो ये इसके अंदर शामिल करेंगे। तेल जाएगा आधा कप इसके अंदर और ये एक बड़े साइज़ की प्याज ले ली, इस तरीके से मैंने क्यूब्स इसके कट किए हैं। तीन अदद मैंने हरी मिर्चें ली, उनको मैंने इस तरीके से कट किए और ये एक बड़ा टमाटर लिया, इसको मैंने इस तरीके से क्यूब्स कट किए हैं, इसके इसके बीज निकाल दिए हैं मैंने। तो ये टमाटो प्यूरी जो होती है वो ले लिए मैंने, ये आधी कप प्याली ये जाएगी इसके अंदर। और ये पिसा हुआ गरम मसाला जो है ये जाएगा एक चाय का चम्मच, पिसी हुई लाल मिर्च दो चाय का चम्मच, पिसा हुआ धनिया दो चाय का चम्मच, हल्दी जाएगी एक चाय का चम्मच और ये भुना हुआ कुटा हुआ ज़ीरा जाएगा एक चाय का चम्मच और नमक हस्ब ज़रूरत शामिल करेंगे। दो खाने के चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और गार्निशिंग के लिए ये हमारा हरा धनिया जाएगा। तो बहुत ज़बरदस्ती रेसिपी आपने मिस नहीं करनी है, बिल्कुल इसी तरीके से बनाएंगे, बहुत ज़बरदस्ती बनेगी। तो हमने कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई के अंदर हमने ये तेल डाल दिया है, आधा कप इसके अंदर हमने तेल डाल दिया है। और अब हम इसमें chicken को फ्राई करेंगे। तेल गर्म हो जाए तो हमने chicken को इसके अंदर फ्राई करके निकालना है। हल्का सा chicken के ऊपर कलर आ जाए तो बहुत ज़बरदस्ती लगती है वो। तो हमने इसको हल्का सा कलर देना है, इसको बिना किसी अदरक लहसुन के हमने इसको सिर्फ फ्राई करना है, बिना किसी और चीज़ शामिल किए। तो बस ज़बरदस्त सब बहुत अच्छी बनती है। तो आपने मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी और मेरे चैनल का विज़िट करें, बहुत ज़बरदस्ती रेसिपियाँ उसके अंदर हैं, आप उससे बहुत कुछ सीखने का मौका मिलेगा आपको। और बहुत आसान रेसिपियाँ और घर के मसालों से बनाने और बनाई गई हैं सारी रेसिपियाँ। ये आप देख सकते हैं chicken के ऊपर हल्का हल्का सा देख सकते हैं बादामी सा कलर आया है जगह जगह। तो अब इस स्टेज पे आके हम chicken जो है हमारी ये सारी हम इस chicken को निकाल लेंगे, ठीक है। सारी chicken को हमने निकाल लिया। उसी तेल के अंदर अब हम ये जो हमारी चॉप प्याज थी इसको हम फ्राई करेंगे। इसको हल्का सा हमने गोल्डन ब्राउन सा कलर देना है, तो ज़्यादा कलर नहीं देंगे हमें, इसको हम गोल्डन ब्राउन सा कलर देंगे। तो ये हमारी प्याज में आप देख सकते हैं कलर आ गया है। अब इसके अंदर ये जो हमारा अदरक लहसुन का पेस्ट है ये इसके अंदर शामिल कर देंगे। इसको हल्का सा फ्राई करेंगे ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन दूर हो जाए। अब जो है इसके अंदर हम ये जो टमाटो पेस्ट है जो ये इसके अंदर हम शामिल कर देंगे।
बहुत ज़बरदस्त लगता है, बहुत अच्छा बनता है और कम मसालों से बहुत अच्छी सी डिश तैयार हो जाती है। तो अब इसके अंदर ये सारा पिसा हुआ मसाला जो हमारा ये हम शामिल कर देंगे सिवाय गरम मसाले के। गरम मसाला हम एंड में डालेंगे इसमें। तो ये सारे मसाले इसमें हमने शामिल कर दिए हैं। इसमें हम उसी टमाटर जो प्यूरी जिसमें थी उसके अंदर हमने थोड़ा सा पानी लिया और वो डाल दिया इसके अंदर ताकि वो वेस्ट ना हो और इसको हम मसाले को भूनेंगे। अच्छी तरीके से हमने इसको भूनना है। बहुत ज़बरदस्त बनेगा, बहुत अच्छी सी खुशबू उठने लगी है क्योंकि टमाटो पेस्ट जो हमारा था वो उसकी खुशबू जो उसका खटास जो होती है ना ज़बरदस्ती वो आ रही है और मसालों की खुशबू ऐसी उठ रही है इसके अंदर। तो आप इसे घर में ज़रूर बनाएंगे। आप देखें मसाला बिल्कुल रेडी हो गया है। तो अब जो है हम इसके अंदर जो है हमारी जो chicken फ्राई की हुई थी वो इसके अंदर शामिल कर देंगे। इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से। मसाले आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, पर मैंने जो क्वांटिटी रखी है ये नॉर्मल होती है, ये हर कोई खा सकता है। ना ज़्यादा तीखा होता है ना ज़्यादा फीका होता है, हर मसाला अपना टेस्ट देता है। तो मसाले ज़्यादा तेज़ भी नहीं होने चाहिए, जब स्पाइसेस बहुत ज़्यादा तेज़ होते हैं तो सिर्फ मिर्चों का ही जायका आता है, बाकी उसके अंदर जो जायके दूसरे मसाले होते हैं वो सारे ख़त्म हो जाते हैं। तो अब इसके अंदर हम पानी शामिल करके अच्छे तरीके से इसके साइडे वाइडे सब साफ़ करके हम इसको कवर करके रखेंगे 20 मिनट के लिए। chicken हमारी वैसी फ्राई हो और 20 मिनट में ये गल जाएगी। तो ये 20 मिनट हो चुके हैं, chicken तकरीबन हमारी गल चुकी है। आप देख सकते हैं हमारा जो रोगन है वो ऊपर आ गया है, मसाला अच्छे से तैयार हो गया है। इसकी अब हमें कोई भुनाई भी करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने chicken को भी फ्राई किया हुआ है, मसाला हम पहले ही भून चुके हैं। तो अब जो है इसके अंदर ये मैंने जो हमारी प्याज है ये क्यूब्स कट की हुई ये और हमारी हरी मिर्चें और ये टमाटर जो है ये इसके अंदर हम शामिल कर देंगे। अब डैश इसको शामिल करने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हमने इसको कवर करके पकाना है। अच्छा, इतना पकाना है कि ये सॉफ्ट हो जाए, जो हमारी ये प्याज है और ये जो हमारे टमाटर है ना ये सॉफ्ट हो जाए और हरी मिर्चें भी सॉफ्ट हो जाएं, इनका कलर चेंज ना हो ज़्यादा, ऐसी हरी हरी सी अच्छी लगती हैं ये। तो अब इसको हम कवर करके पाँच मिनट के लिए रखेंगे। उससे पहले हम ये जो हमारा गरम मसाला पिसा हुआ ये ऊपर से भुरक देंगे ताकि इसकी खुशबू भी अच्छे से आए, उठ कर आए इसके अंदर। तो ये पाँच मिनट हो चुके हैं, बिल्कुल हमारी chicken do pyaza जो है वो रेडी हो गए। अब इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। टमाटर और हमारी प्याज जो है ये सॉफ्ट हो चुकी है, क्योंकि ये इस तरीके से चंक्स इसके आते हैं ना तो बहुत अच्छा लगता है खाने में, बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। तो ये दो प्याज़ा का मतलब ही ऐसे है कि ये प्याज जो है ना इस तरीके से आपकी आए, बहुत अच्छी लगती है। तो अब जो है हम इसको हरा धनिया हमने वॉश कर लिया, कट कर लिया, ये इसके अंदर शामिल किया। इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। बहुत ज़बरदस्त से बन गया है ये सालन हमारा। आप इसे ज़रूर घर में ट्राई करें, अपने Friends एंड फैमिलीज़ के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स करना ना भूलें।
तो ये हमारी दो प्याज़ा chicken जो है तैयार हो गई है। अब अच्छे से कोई प्लेटर लेके या डिश लेके उसके अंदर आप इसे सर्व करें। बहुत अच्छी तरीके से इसको सर्व करें। जितने अच्छे तरीके से आप खाने को सर्व करते हैं, खाने का दिल मज़ीद दिल चाहता है कि बस जल्दी से खा लिया जाए। और आप ये देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त है इसका मसाला लग रहा है, कितनी ज़बरदस्त ये chicken बिल्कुल ये तैयार हो गई है। हरा धनिया ऊपर से हमने डाला है और इसे नान के साथ खाएं या आप इसे चपाती के साथ खाएं, बहुत ज़बरदस्त है ये। तो आपने मुझे बताना है कमेंट में आपको कैसी लगी, और आप घर में ट्राई करें। ट्राई करने के बाद भी मुझे बताएं कि आपने पकाई कैसी बनी, आपको कैसे लगी ये रेसिपी। और मुझे दीजिए नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।